अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुवैत से आज की इम्पोर्टेंट खबर है। कुवैत में अपना वीज़ा समेत सारा कागज़ रखिए दुरुस्त, क्योंकि कुवैती अधिकारी चेकिंग पर हैं। अब तक रेसिडेंसी के एक हज़ार उल्लंघनकर्ता गिरफ्तार हो चुके हैं। कुवैत में प्रवासियों पर नज़र रखने के लिए सुरक्षा अधिकारियों के द्वारा कंपेन चलाया जाता है। इस दौरान ये पुष्टि की जाती है कि सभी प्रवासी रेसिडेंसी सुरक्षा आदि नियमों का पालन उचित तरीके से कर रहे हैं। अगर कोई इन नियम का उल्लंघन करते पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। बता दें कि कुवैत की एक लोकल न्यूज़पेपर के मुताबिक पिछले तीन हफ्ते में रेसिडेंसी नियमों के करीब एक हज़ार उल्लंघनकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया। इसके साथ बयालीस ऐसे लोग हैं जिन पर क्रिमिनल चार्ज लगा है। पूरे कुवैत में इस तरह के कंपेन के ज़रिए उल्लंघन करने वाले प्रवासियों पर नज़र रखी गई है। कई बार ऐसा भी होता है कि प्रवासी विजिट वीज़ा पर कुवैत में प्रवेश कर लेता है, लेकिन उसके एक्सपायरी के बाद अपने देश नहीं लौटता है। ऐसे मामले में स्पॉन्सर को भी दोषी मानकर उसे भी सज़ा देने की बात कही जा रही है। स्पॉन्सर पर सज़ा के तौर पर दो साल का बैन लग सकता है। साथ ही कुवैत के आंतरिक मंत्रालय के द्वारा सभी ड्राइवर के लिए चेतावनी जारी की गई है। कहा गया कि कॉन्ट्रैक्शन वाहनों को पब्लिक रोड पर नहीं चलाना है। अगर कोई ऐसा करते पाया जाता है तो कंस्ट्रक्शन वाहन बरामद कर लिया जाएगा। बताते चलें कि ड्राइवर के इस उल्लंघन को जिम्मेदार माना जाएगा, इसलिए जब तक पब्लिक रोड पर वाहन चलाना एकदम ज़रूरी ना हो जाए ऐसा ना करें। साथ ही इंडिया के कोझिकोड से कुवैत के लिए डायरेक्ट फ्लाइट जल्द ही शुरू होने वाली है। इंडिया और कुवैत के बीच डायरेक्ट फ्लाइट ओपन होने वाली है। इंडिया से जो प्रवासी कुवैत जाना चाहता है वह तैयार रहे। जो डोमेस्टिक वर्कर है, जिसके पास आर्टिकल 20 नंबर वीज़ा है, वो आसानी से कोझिकोड से कुवैत में डायरेक्ट फ्लाइट के ज़रिए प्रवेश कर सकता है। तो दोस्तों, ये थी कुवैत से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों, कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।